जार्खन राज ये अंतर जिला फुटबॉल प्रतियोगिता दोहजार तेज चौबीस का गोड़ा बनांद जमशेथपुर की टीम के बीज फाइनल मैच का समापन समाहरोक आयोजन अनुमंडल मुख्याले के रंग का प्रक्षन अंतर गत राज की एकरित प्लस टू विच्च एक मनमोह गीत संगीत एवं नृत्य कस्तूरभा गांधी रंका रंकंडा चिनिया और आदर्श बाल विकास विद्याले रंका की स्कूली छात्राओं द्वारा बैंड धुन पर सारे जहां से अच्छा हिंदू सता हमारा गीत की प्रस्तुती एवं नृत्य टीम द्वारा च शाओ नृति समेट विबिनिस संसकति कारकरम के साथ स्वागत किया गया टूर्नमेंट के फाइनल मैच में शामिल गोड़ा एवं जमशेदपुर के सभी खिलाडियों से मंत्री द्वारा परचे प्राप्त किया गया एवं फाइनल मैच प्रारम किये दोनों ठीमों के इस न में आङक मुकाबले में जम्षेत पुर्थ की टीम ने गोड़ा के विरौद फिस्ट हाफ में ही तीन गोल कर मैच में अपनी बढ़ध बना ली। सगेंड अचाफ में भी जम्षेत पुर्थ की टीम ने अपना जल्वा बरकरार रखते हुए दो गोल और दागे। जमशेदपुर की टीमें गोड़ा की टीम को पांच शूने से पराज़त करते हुए थी रुमान चक मकाबले में जीत दर्ज की एवं फाइनल मैच का खिताब अपने नाम करने में सफल रही मैन ओफ दे मैच जमशेदपुर के खिलाड़ी सीलाल हरियत पुरिया को दिया गया जबकि मैन ओफ दे सीडीज का खिताब जमशेदपुर के खिलाड़ी विकास नायक को दिया गया पुरस्कार वित्रल के दुरान विनर एवं रनर टीम के खिलारियों को पुरस्कृत किया गया इस के आतरिक पूरे टूर्नामेंट में वेस्ट गोल कीपर के रूप में गोड़ा टीम के मुजमिल अनसारी को अवार्ड दिया गया एवं सबसे अनुशाशित टीम के द्वारा रूप में चाईबासा के टीम को भी पुरस्कार दिया गया इस दोरान मैच कमिशनर एवं मैच रिफरी को भी उनके योगदान है तो पुरस्कार दिये गया इसकारक्रम के आयूजन में राज के फुटबॉल संग के महा सचिव गुलाम रब्बानी अनुमंडल पदादिकारी रंका राम नारायन सिंग प्रखन विकास पदादिकारी देवानंद राम अंचल पदादिकारी शिफ पूजन तिवारी रंका थाना प्रभारी शंकर प्र यहां मुख्या प्रतनी दी पप्पु यादो सहीद भारी संख्या में पुलिस बल की जवान विभिन विद्यालियों की चातर चातराएं खेल प्रेमी इवं काती संख्या में दर्शक उपस दिथे अधार लाएं उधार ले जाएं मिनिमम डाउन पेयमेंट के साथ अब आपके सहर गढ़वा में स्री हरी इलेक्ट्रोनिक्स लेकर आया है 0% ब्यासदर पर बजास फाइनांस के द्वारा फ्रीज, कूलर, LED TV, वाशिंग मसीन, डिप फ्रीजर, AC और भी इलेक्ट्रोनिक्स के समान हमारा पता है में रोट गढ़वा, किलर सोरूम के बगल में